क्या बीजेपी का पार्टी तोड़ू मिशन तूट गया क्यों जोईनी की गतार में खड़े रहे गर दोसों नेता आप सोच रहे होंगे कि ये सवाल हम क्यों पूछ रहे हैं दरसल इन सवालों का कनेक्शन गोसी विधान सबाउप चुनाओं के नतीजों से जुड़ा है जिस में उसका मकसद विपक्षी दलो में सर्जिकल स्ट्राइक था जी हां हम बात कर रहे हैं बीजेपी के मिशन डिमोलीशन की जो करीब दो महिने से बंद पड़ा है माना जा रहा है कि घोसी में दारा सिंग की हार इसकी सबसे बड़ी वज़ा है घोसी नहीं बीजेपी में अज्यक है टेर गार में तजार कर रहे हैं त्रेन और गारी से कहीं जाने के लिए नहीं बलकि बीजेपी में ज्षा मिन के लिए और जो नेता बीजेपी कहता मने थामने के लिए शामिल है इन सभी नेताओं की चाहत थी BJP में शामिल होने की लेकिन वो चाहत अब सिर्फ चाहत ही बन कर रह गई है BJP में जौाइनिंग को लेकर उठ चुके हैं सवार ऐसा पहली बार नहीं है जब BJP में जौाइनिंग को लेकर सवाल उठ रहे हो इसके कई उधारन बीजेपी के पिछले इतिहास में देखने को बिलते हैं जैसे यूपी में जब 2012 का विधानसवा चुनाव होने वाला था उससे ठीक पहले बाबु सिंग कुश्वाहा को बीजेपी जुआइन कराए गई हंगामा भड़ा सवाल खड़े हुए तो उन्हें पार्टी से आउट कर दिया गए 2019 में लोकसवा चुनाव में भी ऐसा ही कुछ हुआ चुनाव से पहले बहुबली राजनतिवारी को बीजेपी के सदस्सिता दिलाई गई तब फिर सवाल खड़े हुए तो राजनतिवारी को पार्टी से बाहर का रास्ता दिखा दिया अब सवाल ये कि उन 200 निताओं का क्या होगा और बीजेपी में जो जुआइनिंग रुकी हुई है वो कब शुरू होगी इन सवालों का प्रेशर भी बीजेपी नेतरित उपर कहीं न कहीं बना हुआ है हाला कि माना जा रहा है कि बीजेपी अक्टूबर महीने में एक बार फिर से जुआइनिंग प्रकरिया को शुरू कर सकती है जिसका असर आगावी लोग सुबाच चुनाओं में कितना होगा वो तो वक्त ही बताएगा